हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। तो कैसे हो आप सब? आप सबके सामने मैंने 50-50 डॉलर के अप डायरेक्शन में ट्रेड ले रखे हैं और ये दोनों ट्रेड अपने श्योर शॉट यहाँ पर विन होंगे आपके सामने। मैंने किस बेस पर ये ट्रेड लगाए हैं आपको मैं बहुत ही जल्द इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। आप देख सकते हो आज मैंने यहाँ पर कोई भी strategy फॉलो नहीं की है, सिर्फ मैंने कैंडल्स को देखकर ही ट्रेड की है। तो आपको भी मैं ये श्योर शॉट पॉइंट बताने वाला हूँ। आप देख सकते हो अपनी दोनों ट्रेड्स यहाँ पर विन हो चुकी हैं। आपको किस तरह से इस पॉइंट पर ट्रेड करनी है, अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हो तो आप भी इसी तरह से बिना इंडिकेटर ऑसिलेटर लगाए भी ट्रेड कर सकते हो। तो चलिए, क्या है वो श्योर शॉट पॉइंट जिसके बेस पर मैंने ट्रेड अप डायरेक्शन में लगाए थे और आप सबके सामने हमने अपनी दोनों ट्रेड्स विन की। ठीक है, ये मेरी पर्सनल strategy है। बहुत से मेंबर्स का मैसेज आ रहा था कि हमने बहुत ज़्यादा लॉस कर लिया है, आप कोई श्योर शॉट पॉइंट बता दीजिए। मैंने आपसे वादा किया था कि आपको मैं इसी चैनल पर कैंडल पैटर्न्स के बारे में बताने वाला हूं। तो आज हम बात करेंगे हैमर कैंडल के बेस पर किस तरह से आपको अप एंड डाउन के ट्रेड लेने हैं। आप सबके सामने मैंने यहाँ पर सिर्फ एक कैंडल को देखकर अप डायरेक्शन में ट्रेड लगाया और अपनी दोनों ट्रेड श्योर शॉट विन हो गई। वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाली है, तो वीडियो को थोड़ा बहुत भी मिस ना करें, पूरी वीडियो को पूरे फोकस के साथ देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं यहाँ पर अपना ड्राइंग खोलूंगा और आपको दिखाऊंगा किस तरह से आपको यहाँ पर अप एंड डाउन के ट्रेड लेने हैं। आप सबके सामने मैंने यहाँ पर ब्लैंक पेज ओपन कर दिया है और यहाँ पर आपको वो सोर्स और ट्रेड किस तरह से बनता है बनाकर दिखाऊंगा। आपको किस तरह से उसके बेस पर अप का ट्रेड लेना है, डाउन का ट्रेड लेना है, सभी बातें मैं आपको यहीं पर कवर कर दूंगा। और अगर मुझे यहाँ पर मार्केट में कोई और उसी बेस पर ट्रेड मिलता है तो आपको जरूर लेकर दिखाऊंगा। तो पहले हम अप डायरेक्शन में ट्रेड कैसे लेना है वो पॉइंट डिस्कस करते हैं। क्या होगा, आपको यहाँ पर डाउन के लिए कैंडल्स बनते हुए दिखनी चाहिए। यहाँ पर इस तरह से मार्केट अपनी कैंडल्स डाउन के लिए बनाती हुई आएगी। जरूरी नहीं है कि लगातार ही रेड कैंडल्स ही आए, यहाँ पर एक दो ग्रीन कैंडल्स भी आ सकती है। तो जैसे ही इस तरह से मार्केट डाउन आए, जो लास्ट कैंडल हो उसकी थोड़ी बहुत यहाँ पर विक हो। आप देख सकते हो इस कैंडल की यहाँ पर डाउन साइड में विक है। इससे क्या पता लगा हमें कि ये कैंडल इस पॉइंट पर आई थी, लेकिन इस पॉइंट से रिजेक्शन लेकर वो ऊपर जाकर अपना क्लोज कर रही है। आपको यहाँ पर वही चीज देखने के लिए मिली, ये कैंडल इस पॉइंट पर आई थी लेकिन इसने अपनी क्लोजिंग इससे ऊपर की है। ठीक है, उम्मीद है आप लोगों को समझ आया होगा मैं आपको क्या समझाना चाहता हूँ। अगर आपको नहीं पता लगा तो आप वीडियो को रिवर्स कर कर देख सकते हो। तो उसके बाद जिस तरह से ये पैटर्न बना है, अगर ये पैटर्न आपके चार्ट पर बन रहा है और उसके बाद अगली कैंडल क्या है, एक हैमर आए। हैमर किस तरह का हो उसके कलर से डिपेंड नहीं करेगा, बस वो एक हैमर कैंडल होनी चाहिए। हैमर दो तरीके से हो सकता है, आपको मैं बनाकर दिखाता हूँ यहाँ पर ड्राइंग कर कर कि वो किस तरह के हो सकते हैं। तो जैसा कि आप सब देख सकते हो, मैंने राइट साइड में आपको हैमर्स के दो टाइप बनाकर दिखा दिए। तो इसी तरह के वो हैमर्स होने चाहिए, उनका टाइप कोई सा भी हो, कलर कोई सा भी हो, सब कंडीशन यहाँ पर चलेंगी। ओके, तो एक हैमर कैंडल यहाँ पर आनी चाहिए और इस लास्ट कैंडल द्वारा थोड़ा बहुत बायर्स का रिजेक्शन देखने के लिए हमें मिलना चाहिए। आप देख सकते हो यहाँ पर बायर्स ने रिजेक्शन दिया है। उसके बाद क्या होगा, एक हैमर कैंडल आएगी। तो चलिए यहाँ पर एक हैमर बनाते हैं आप सबके सामने। अब वो हैमर हमारा इस तरह से बना, यहाँ पर इसको हम रेड कलर का बनाएंगे। ओके, तो ये वो हैमर कैंडल अपनी बन गई है। आप देख सकते हो ये एक हैमर कैंडल है जिसकी नीचे के साइड विक ज़्यादा होनी चाहिए, या फिर वो इन्वर्टेड हैमर भी हो सकता है यहाँ पर इस तरह से, लेकिन यहाँ पर इन्वर्टेड हैमर नहीं चलेगा। जो हैमर यहाँ पर बनेगा उसकी नीचे के साइड विक होनी चाहिए। वर्क तो ये ऊपर वाला भी करेगा, लेकिन हमें यहाँ पर श्योरिटी के लिए एक इस तरह का हैमर मिलना चाहिए। आप देख सकते हो हमें पिछली कैंडल द्वारा रिजेक्शन भी देखने के लिए मिला और इस हैमर द्वारा नीचे के साइड विक भी मिली है। ओके, तो चलिए इसका कलर हम ग्रीन कर देते हैं इस हैमर का। आप सबके सामने यहाँ पर ये ग्रीन हैमर बन गया। ठीक है, किसी भी कलर का हो सकता है, यहाँ पर आपको अच्छे से समझ में आए इसलिए मैंने इसका कलर ग्रीन कर दिया है। अब क्या होगा दोस्तों, हमको अगली कैंडल पर ही अप डायरेक्शन का ट्रेड लेना है एक मिनट का, और वो कैंडल यहाँ पर ग्रीन में ही क्लोज होगी। आपको इसी बेस पर मैंने अभी ट्रेड लेकर भी दिखाया है और इसी बेस पर आपको भी ट्रेड करना है। ठीक है, आप देख सकते हो इस तरह से आपको अप डायरेक्शन में ट्रेड लगाना है और आपकी ट्रेड यहाँ पर विन ही होने वाली है। किस तरह से लेना है आप समझ गए होंगे। अब हम बात करते हैं डाउन डायरेक्शन की। तो पहले मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ। आप सबके सामने मैंने इस चार्ट को क्लियर कर लिया है। अब हम डिस्कस करेंगे डाउन डायरेक्शन में ट्रेड किस तरह से लेना है। जिस तरह से इसमें मार्केट डाउन आ रही थी रेड कैंडल्स द्वारा, डाउन का ट्रेड लेने के लिए अब कैंडल्स ऊपर जाएंगी ग्रीन कलर की। आप देख सकते हो यहाँ पर मैंने कैंडल्स बनाना स्टार्ट किया है और उन कैंडल्स का मूवमेंट अप डायरेक्शन में है। अब क्या होगा, जो एक कैंडल होगी हैमर से पहले वाली, उसका हमें रिजेक्शन देखने के लिए मिलना चाहिए। देखिए आप देख सकते हो उस पर रिजेक्शन है ऊपर से नीचे की ओर। जो अप डायरेक्शन की कंडीशन थी उसमें नीचे के साइड विक होना चाहिए, लेकिन जो डाउन डायरेक्शन में ट्रेड लेने की कंडीशन है उसमें ऊपर के साइड विक होना चाहिए। और उसके बाद जो हैमर बनेगा वो होगा इन्वर्टेड हैमर, यानी उल्टा हथौड़ा। आप देख सकते हो इन्वर्टेड हैमर जिसकी विक ऊपर के साइड होगी। आप देख सकते हो यहाँ पर इसकी विक ऊपर के साइड है। इस तरह का हैमर यहाँ पर बनना चाहिए। अब कलर डिपेंड नहीं करेगा, वो किसी भी कलर का हो सकता है। अब यहाँ पर हम उसे रेड कलर का बनाएंगे। आप सबके सामने मैंने यहाँ पर रेड कलर का हैमर बना दिया है। तो चलिए इसकी नीचे के साइड विक लगा देते हैं। इस तरह से ये हैमर बनेगा। उसके बाद जैसे ही ये दोनों कंडीशन फुलफिल होंगी, यहाँ पर इसका रिजेक्शन है और एक हैमर है, आपको नेक्स्ट कैंडल पर डाउन का ही ट्रेड लगाना है और आपकी ट्रेड यहाँ पर श्योर शॉट ही विन होगी। अगर आपकी ट्रेड लॉस हो तो आपको टू एक्स कर कर डाउन डायरेक्शन में फिर से ट्रेड लगाना है, क्योंकि मार्केट में कई बार एरर हो जाता है। ये कैंडल यहाँ पर कभी-कभी ग्रीन आ जाती है, तो आपको इससे बचने के लिए क्या करना है, फिर से डाउन डायरेक्शन में ही ट्रेड लगाना है अपने अमाउंट का टू एक्स कर कर। तो आपको समझ आ गया होगा किस तरह से आपको अप का ट्रेड लेना है, डाउन का ट्रेड लेना है। तो चलिए अब हम अपने Olymp Trade के चार्ट पर चलते हैं। तो यहाँ पर मैं आप सबके सामने अपने Olymp Trade के चार्ट पर आ चुका हूँ और आप देखिए हमने यहाँ पर ट्रेड लिया था। क्या हुआ था, इस कैंडल की यहाँ पर हमें विक देखने के लिए मिली है, यहाँ पर हैमर है और इस कैंडल पर अपना ट्रेड लगा था जिस पर अपने दोनों ट्रेड्स विन हुए थे। आप समझ गए होंगे, वही कंडीशन है यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिली है। डाउन कैंडल्स आ रही थी, हमें यहाँ पर हैमर देखने के लिए मिला, अगली कैंडल पर अप डायरेक्शन का ट्रेड श्योर शॉट विन। तो उम्मीद है हैमर कैंडल के बेस पर किस तरह से ट्रेड लेना है आप समझ गए होंगे। और कुछ पॉइंट्स हैं उनको भी हम कवर कर लेते हैं। आपको यहाँ पर चार्ट टाइम एक मिनट ही सेलेक्ट रखना है और ट्रेड भी आपको एक ही मिनट का लगाना है, ओके। उसके बाद जो कैंडल पैटर्न होगा वो भी जैपनीज कैंडल स्टिक होगा, आपको जैपनीज कैंडल पर ही ट्रेड करना है। तो मैं यहाँ पर आप सबके सामने अपने वीआईपी ग्रुप का रिजल्ट दिखाना चाहूँगा। मैंने यहाँ पर आपको आठ सिग्नल दिए थे कल और सभी के सभी यहाँ पर श्योर शॉट विन हुए हैं। एक ही ट्रेड अपना रिफंड हुआ था, लेकिन अगले ट्रेड पर हमने प्रॉफिट निकाला है। आठ सिग्नल दिए गए थे जिनमें से सात अपने विन है, एक रिफंड है। अगर आपको मेरे सिग्नल कॉपी पेस्ट कर कर प्रॉफिट निकालना है तो इसे आप ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने के लिए मेरी टेलीग्राम आईडी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप मुझे मैसेज करें, मैं आपको जल्दी रिप्लाई देकर वीआईपी में ऐड कर लूंगा। तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर आप सभी नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.